आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कार्य ऊर्जा प्रमेय की। और बच्चा होम एग्जाम Class-11th में ये एनुअल और हाफ ईयरली दोनों एग्जाम में 5 मार्क्स में जरूर पूछा जाता है। तो देखिए हम लोग बात करेंगे कार्य ऊर्जा का प्रमेय की। तो कार्य ऊर्जा प्रमेय होता क्या है? तो देखो जैसे कह रहा है कार्य और ऊर्जा प्रमेय, यानी कि इसमें कार्य भी होगा और ऊर्जा, और ये दोनों आपस में क्या होंगे? बराबर होंगे। किसके? कार्य जो होगा वो गतिज ऊर्जा के बराबर ठहरेगा। कैसे? तो देखते हैं बच्चा। ये प्रमेय कहती है कि किसी बल द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य जो होता है वो उसकी गतिज ऊर्जा परिवर्तन के बराबर होता है। क्या हमने कहा? किसी बल द्वारा क्या करना है? वस्तु पर कार्य करना है, और जो ये कार्य होगा ये उसकी गतिज ऊर्जा के क्या होगा बच्चा? बराबर होगा। ये कार्य किसके बराबर होगा? गतिज ऊर्जा परिवर्तन के बराबर होगा। क्या होगा? किसके बराबर? गतिज ऊर्जा। तो एक बार हम पुनः देख लेते हैं हमने क्या कहा कि किसी बल द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य उसकी गतिज ऊर्जा परिवर्तन के बराबर होता है। तो इस प्रकार हम बच्चा कहेंगे कि किया गया कार्य क्या होता है लाल? डब्लू, डब्लू बराबर गतिज ऊर्जा परिवर्तन। तो देखो गतिज ऊर्जा की अगर बात करें तो लाल क्या होता है? एक बटे दो एम वी स्क्वायर। लेकिन ये जो एम वी स्क्वायर है, वी, वी कैसा वेग है? अंतिम वेग। तो यहां पर ये क्या है? अंतिम गतिज ऊर्जा। और अगर हम प्रारंभिक गतिज ऊर्जा पूछें तो क्या हो जाएगा? एक बटे दो M V M U square, क्योंकि यू होता है बच्चा प्रारंभिक वेग। और इन दोनों का अगर हम अंतर निकाल दें, थोड़ी देर के लिए कहें के वन और ये क्या है के टू, के वन और के टू का अगर हम अंतर निकालें तो क्या हो जाएगा? डेल्टा के हो जाएगा। क्या बच्चा हो जाएगा? डेल्टा के हो जाएगा। तो यहां से हम क्या कह सकते हैं कि डब्लू बराबर क्या कह सकते हैं? डेल्टा के। क्या कह सकते हैं? डब्लू बराबर डेल्टा के। या हम इस प्रकार भी कह सकते हैं कि डब्लू बराबर, देखना है यहां पर के टू माइनस के वन, के टू, इसको मानो बच्चा, अ, के टू और इसको मान लो के वन। दिक्कत कोई नहीं थी अगर इसको आप के वन मानते के टू, लेकिन अभी जब हम एक्सप्रेशन निकालते हैं वहां तुमको दिक्कत आ सकती थी। तो यहां बच्चा देखिए क्या हो जाएगा, एक बटा दो एम वी स्क्वायर माइनस एक बटा दो एम यू स्क्वायर। तो ये हमारा है एक्सप्रेशन। यहां से क्या निकला कि जो किया गया कार्य है वो क्या है? गतिज ऊर्जा परिवर्तन के बराबर होता है। तो हमने देखो वही बच्चा परिभाषा में लिख रखा है क्या कि इस प्रमेय के अनुसार किसी बल द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य या कहो कृत कार्य वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के क्या होता है, बराबर होता है। अर्थात हमने क्या कहा था, हम कह सकते हैं कि कार्य तथा गतिज ऊर्जा एक दूसरे के क्या हैं, समतुल्य हैं। क्या है, एक दूसरे के तुल्य हैं या कहो समतुल्य हैं। अब आइए इसका हम लोग निगमन करते हैं, इसके व्यंजक का मतलब ये सिद्ध करते हैं कि कैसे जो गतिज ऊर्जा परिवर्तन है कार्य के बराबर होता है, तो कैसे बराबर होता है। तो भैया एक दो बातें हमें ध्यान रखनी है। क्या, एक तो न्यूटन का द्वितीय नियम, तो न्यूटन का द्वितीय नियम से बच्चा F बराबर क्या होता था, ma होता था। लाल F बराबर क्या होता था, ma होता था। ठीक है, यानी कि द्रव्यमान और त्वरण का जो गुणनफल है वो क्या होता था, बल के बराबर। यही न्यूटन का क्या था, द्वितीय नियम। वैसे अगर ढंग का नियम कहेंगे तो ऐसे नहीं बोलेंगे, एक अच्छा नौ की परिभाषा है। ठीक है, क्या कहोगे कि संवेग परिवर्तन की दर लगाए गए बाह्य बल के क्या होती है, बराबर होती है। यानी कि P बराबर क्या बच्चा यहां पर बनेगा, संवेग, संवेग परिवर्तन की दर क्या होती है, dP अपॉन dt बराबर एक्सटर्नल फोर्स के क्या होती है, इक्वल, यानी कि F external equal dP upon dt, ये था। और यहां से हम इसको प्रूफ करके क्या लेके आते हैं, F equal M A. खैर उसको छोड़ो, आपको सीधे यही इतना ही समझना है कि F बराबर ma, ये कहां से आता है बच्चा, न्यूटन के द्वितीय नियम से। और उसके बाद में गति का जो तृतीय इक्वेशन है वो कि क्या होता है, we square equal बच्चा होता है U square plus two A S. तो हमें गति का तीसरा समीकरण आना चाहिए, यहां पर इसका यूज होगा। दूसरी बात, ये तो जानते हो कार्य, कार्य बराबर क्या होता है, कार्य बराबर होता है बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन, यानी कि कार्य W बराबर बल बच्चा F और विस्थापन क्या होता है S, क्या होता है S। तो हमें तीन फार्मूले आने चाहिए, कार्य W बराबर F गुणे S, उसके बाद में बच्चा F बराबर ma Newton का द्वितीय नियम, और गति की तृतीय समीकरण v square बराबर u square plus two A S. Then ये एक्सप्रेशन फिर हमें करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, बड़ी आसान पड़ेगी। तो बच्चा देखते हैं, हमने कहा मान लिया कि माना m द्रव्यमान का एक पिंड है जो कि किससे, प्रारंभिक वेग u से ये गतिमान है। क्या m, स्मॉल m द्रव्यमान का कोई पिंड है जो कि बच्चा किससे, प्रारंभिक वेग u से क्या है, गति कर रहा है। पिंड पर गति की दिशा में बल F लगाने पर, अब जहां पिंड बच्चा क्या कर रहा है, गति कर रहा है, गति की दिशा में तुम्हें पिंड पर क्या लगाना है, बल F लगाने से वह पिंड त्वरण A के अंतर्गत S दूरी तय करने में कितना वेग v हमने कहा प्राप्त करता है, वेग v प्राप्त करता है। तब तब किससे? तब न्यूटन न्यूटन के द्वितीय नियम से। तो बच्चा न्यूटन का द्वितीय नियम क्या होता है? F बराबर एम ए। अब एक काम करो, ये m इधर गुणे में है, इधर भेजोगे तो बटे में, तो हम कहेंगे a बराबर बच्चा मेरा क्या हो जाएगा? F upon m। हमने कह दिया ये समीकरण नंबर हमारा क्या है? एक। अब गति के गति के तृतीय समीकरण से, तो लाल मेरा गति का जो तीसरा समीकरण होता है वो होता है बेसिकली we square बराबर U square plus two A S. क्या होता है? We square बराबर U square plus two A S. अब एक काम करो, ये u इधर प्लस का है, इसको इधर ट्रांसफर करो तो we square बराबर प्लस का है बच्चा इधर आएगा, माइनस का हो गया u square बराबर लाल मेरा टू ए एस। क्या हो गया बराबर two A S. From equation one, from equation one यानी कि समीकरण एक से, तो लाल मेरा समीकरण एक से a बराबर f बटे कितना है m, तो यहाँ पर ये a का मान रख दो, तो और तो ये बच, और ये बच्चा जो दो हैं ये चाहो तो इधर ट्रांसफर कर दो, तो देखो v square minus U square और दो था गुणे में इधर आया बटे में, बराबर ये कितना a का मान डालो, तो a का मान क्या है f बटे m और ऊपर क्या है s, तो गुणे बच्चा क्या हो गया s हो गया, गुणे क्या हो गया s। अब बट अभी अभी हमने बताया था आपको, तो यहाँ लिखो बट W बराबर क्या होता है, हमने कहा F गुणे S। तो F गुणे S की जगह पर हम लोग बच्चा क्या कर सकते हैं, यहां लिख सकते हैं W, ये क्या हो जाएगा W, और बटे में लाल मेरा क्या चल रहा है M चल रहा है, क्या बटे में चल रहा है M। और इधर से देखो इसको हम ये भी लिख सकते हैं we square by two और माइनस का लाल you square by two लिख सकते हैं भाई। अभी फिर से दो एलसीएम ले लो, दो एलसीएम ले लो तो फिर ऊपर v square minus U square हो जाएगा। अब बच्चा ये m इधर बटे में, इसको इधर भेजो तो किस में हो जाएगा, गुणे में हो जाएगा, किस में हो जाएगा, गुणे में हो जाएगा। तो देखिए यही आगे से हो जाएगा, m तो हो गया गुणे में, तो हम क्या कहेंगे we square by two और माइनस का लाल you square by two और बराबर क्या हो जाएगा, अब आ गया w, क्या आ गया w। अब आगे से देखो तो इसी को ये भी लिख सकते हैं, चाहे w इस साइड चाहे इधर, तो w बराबर m से अंदर बच्चा गुणा कराओ तो यही हो जाएगा। देखो एक बटा दो, इसी को हम कहेंगे एम वी स्क्वायर, भाई m अंदर गया, ठीक है, तो यही तो देखो लिखा है। अभी अगर फिर से इसको हम v को गुणा करा दें तो v square by two, one by two M V square minus one by two M U square, M V square और माइनस एक बटा दो एम वी स्क्वायर. यही तो तुमने अभी बच्चा लिखा था, क्या लिखा था कि किया गया कार्य गतिज ऊर्जा परिवर्तन के क्या होता है, बराबर होता है, क्या होता है, बराबर होता है। अब बच्चा जैसा कि हम जानते हैं यहां पर एक बटा दो एम वी स्क्वायर क्या है? अंतिम गतिज ऊर्जा। क्या है? अंतिम। तो अंतिम, <clears throat> क्योंकि यहां पर we square कैसा है? अंतिम वेग है। कैसी है? अंतिम। तो यहां पर ये गतिज ऊर्जा बच्चा कैसे बनेगी? अंतिम गतिज ऊर्जा। तो अंतिम गतिज ऊर्जा बच्चा क्या होती है? फाइनल वेलोसिटी। क्या होती है? फाइनल वेलोसिटी। तो के एफ हम इसको कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं? के एफ। और उसके बाद में ये एम you square, ये क्या है? प्रारंभिक गतिज ऊर्जा। तो हम बच्चा क्या कह सकते हैं? एक बटे दो यहां से एम यू, एक बटा दो एम you square बराबर क्या कहेंगे? के इनिशियल, इनिशियल, के इनिशियल। तो हम यहां से इसी को कह सकते हैं कि किया गया कार्य यही होगा, W बराबर लिख सकते हैं। हमने कहा बच्चा एक बटा दो एम you square final है, तो हम इसी को बच्चा क्या कह सकते हैं? के एफ। क्या कह सकते हैं? के एफ और माइनस क्या कह सकते हैं? के आई। इस प्रकार लिख दो। या हमने कहा के एफ माइनस के आई, ये क्या है? ऊर्जा परिवर्तन डेल्टा के, इसी को हम डेल्टा के कह सकते हैं। डब्ल्यू बराबर क्या? डेल्टा के, क्योंकि कभी-कभी एक्सप्रेशन में सीधे लिख देता है कि ये प्रूफ करो, इसीलिए हमने तुमको ये भी बता दिया। तो ये बच्चा हमारे था कार्य ऊर्जा प्रमेय। तो बच्चों हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।